Very good morning to all my dear friends. I hope you all are doing good. आज 27th May 2021 है, दिन है थर्सडे। आज हमारे टेबल के ऊपर बहुत सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं, फाइनेंशियल न्यूज़ हैं, तीन इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स हैं आपके लिए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ और एक एमसीक्यू भी है। आगे बढ़े उससे पहले डियर फ्रेंड्स, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो study iq लेकर आया है एक complete online smart course. Course के interesting features, subjects, demo video, सारी चीज़ें आपको हमारे मोबाइल ऐप के ऊपर से मिल जाएगी। तो आज ही डाउनलोड करें study iq का मोबाइल ऐप। आज के लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook as well. तो सबसे पहली, सबसे बड़ी खबर जो है वो साइक्लोन यास के साथ जुड़ी हुई है। कल फुल मून नाइट भी थी और एक तरफ ये साइक्लोन यास, यानी कि दो चीज़ें, एक तो जो हवा है एयर की वजह से, एयर के फ्लो की वजह से, या फिर इसको कहते हैं विंड, जो हवाएं हैं उसकी वजह से जो समंदर के सरफेस का पानी है, राइट, वो एक जगह से दूसरी जगह या फिर उस उसमें एक मोशन आता है, मूवमेंट आती है, तो उसको हम कहते हैं वेव्स। और दूसरी चीज़ है पानी के बेसिकली तीन प्रकार के मूवमेंट्स है। ओशियन की बात करें या फिर पानी की बात करें तो एक तो है वेव्स, फिर दूसरा जो है दैट इज टाइड। मून की इम्पैक्ट इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा होती है, and then we have ocean currents. तो ये दो चीज़ें एक साथ हुई, एक तो साइक्लोन की वजह से ज़्यादा तेज़ वेव्स थी, ऊपर से हाई टाइड, तो इसकी वजह से बहुत सारा जो ज़मीनी एरिया है वहाँ पर पानी आ गया और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी को नुकसान हुआ है, बहुत सारे लोगों की जान भी चली गई है। एग्रीकल्चरल लैंड में जब आपका खारा पानी है, सलाइन वाटर आ जाता है, तो आपकी खेती की जो ज़मीन है उसको एक लंबे टाइम तक वो बर्बाद कर देता है या फिर उसकी इम्पैक्ट जो है वो एक लंबे टाइम तक रहती है। चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने ये कहा कि लगभग एक करोड़ लोग या फिर उससे भी ज़्यादा लोग जो हैं वो इस साइक्लोन यास की वजह से अफेक्ट हुए हैं। 134 नदियां जो हैं उनके किनारों के ऊपर से पानी जा रहा था। ओडिशा में भी यही सिचुएशन है, बहुत सारी जगहों पर बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है और सिमलीपाल बायो बायोस्फीयर रिजर्व जो है वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। ओडिशा, वेस्ट बंगाल, अंडमान एंड निकोबार, ये तीन ऐसी जगहें हैं जो ये साइक्लोन की वजह से बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुए हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने बुद्ध पूर्णिमा के दिन पर एक वर्चुअल वैसाख ग्लोबल सेलिब्रेशन को एड्रेस किया। कोविड नाइन्टीन की बात करें तो रिकवरी रेट जो है वो काफ़ी इम्प्रूव हुआ है 89.66 परसेंट और पिछले तेरह दिनों से ये हो रहा है, थर्टीन कॉन्सिक्यूटिव डे कंटिन्यूसली ये हो रहा है कि जितने लोगों को जो नए केसेस आ रहे हैं उससे ज़्यादा रिकवरीज हो रही हैं। तो that's a good thing as well. Amphotericin B, ये जो म्यूकोरमाइकोसिस को ट्रीट करने के लिए ये जो दवाई है, तो 72,000 वायल्स जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने राज्यों और यूनियन टेरिटरीज को पिछले पाँच दिनों में प्रोवाइड किए हैं। व्हाट्सएप के बारे में, ये व्हाट्सएप का जो पूरा केस चल रहा है तो उसके बारे में हमारे यूनियन मिनिस्टर आईटी मिनिस्टर जो हैं रविशंकर प्रसाद साहब, उन्होंने ये कहा कि भारत सरकार का ये बिल्कुल इंटेंशन नहीं है कि वो राइट टू प्राइवेसी को वायोलेट करें। आपको पता होगा कि व्हाट्सएप जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट में गया है और उन्होंने ये कहा है कि ये जो प्राइवेसी वाला क्लोज है या फिर जो ट्रेसेबिलिटी वाला क्लोज है, तो इससे प्राइवेसी जो है वो अफेक्ट होगी। तो अब देखते हैं आगे इस केस में क्या होता है। एनएचएआई ने एक नई गाइडलाइन इश्यू की है। गाइडलाइन में ये है कि जो टोल प्लाजा है उसमें एक पर्टिकुलर व्हीकल को 10 सेकंड से ज़्यादा ना रोका जाए। 10 सेकंड्स के अंदर आप वहाँ पर पहुँचे, आपका फास्टैग में से पैसे कट हो गए and then you are ready to go. तो 10 सेकंड्स की एक गाइडलाइन लॉन्च की। अब देखते हैं कि can we really make it या फिर ये सिर्फ एक गाइडलाइन है। रेलवेज की बात करें तो 17,945 मैट्रिक टन मेडिकल ऑक्सीजन जो है वो अलग अलग राज्यों तक इंडियन रेलवेज ने पहुंचाया है। भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन साहब के साथ एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन की। भारत ने फ्रांस को थैंक यू कहा है क्योंकि फ्रांस ने कोविड नाइन्टीन को लेकर भारत की काफ़ी मदद की है। इंडियन रेलवेज़ की बात करें तो हमारे पीयूष गोयल साहब ने यह बताया है कि इतिहास जो है वो इंडियन रेलवेज़ को याद रखेगा, जिस प्रकार से इंडियन रेलवेज़ ने कंट्रीब्यूट किया है इस कोविड नाइन्टीन की जंग या फिर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जो युद्ध चल रहा है, तो इसमें इंडियन रेलवेज़ ने ऑक्सीजन और सारी चीज़ें पहुंचाकर एक बहुत बड़ा रोल प्ले डेफिनेटली किया है। ये काफ़ी हैरानी वाला मीन्स you know चौंकाने वाला रिपोर्ट है। You know इससे हैरानी भी होती है कि W H O, N H C और डब्ल्यू एच ओ का ये रिपोर्ट है कि चाइना में स्मोकिंग की वजह से हर साल लगभग 10 लाख लोगों की मृत्यु होती है बिकॉज ऑफ स्मोकिंग. इतने लोग अगर जहाँ तक मेरी समझ है टोटल कोविड नाइन्टीन से पिछले एक साल में इतने लोग या फिर इससे थोड़ा ज़्यादा आंकड़ा हो सकता है। लेकिन जस्ट इमेजिन कि एक साइलेंट किलर जो है उसको हम इतना सीरियसली नहीं लेते, लेकिन you know बहुत सारे ऐसे डिजीज़ेस हैं उसकी वजह से हर साल कितने सारे लोगों की मृत्यु को, कुछ ऐसी हैबिट्स हैं जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की हर साल मृत्यु होती है and smoking is part of it. Education minister जो बांग्लादेश के हैं उन्होंने ये कहा कि स्कूल्स और कॉलेजेस जो हैं वो थर्टीन्थ जून से बांग्लादेश में ओपन की जाएगी। फिर यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी कि यूएसए के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं ब्लिंकन साहब, तो उन्होंने इजिप्शियन प्रेसिडेंट सीसी उनके साथ एक डिस्कशन की और ये गाज़ा सीज फायर को लेकर दोनों देशों के बीच में बातचीत हुई है। Iran bans crypto currency mining for four months amid power cuts. Power cuts की वजह से ईरान ने ये क्रिप्टो करेंसी के माइनिंग के ऊपर एक बैन लगा दिया है और यूरोपियन यूनियन के लॉयर्स ने एस्ट्राजेनेका के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया है कि आप हमें जो वैक्सीन के वायल्स पहुंचाने वाले थे वो टाइम पर नहीं पहुंचाए, आपको हमें कुछ 300 मिलियन डोजेस देने थे लेकिन आपने सिर्फ 100 मिलियन ही दिए हैं। और एस्ट्राजेनेका का कहना ये है कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ था, तो हमें पहले उनको देना था, तो इसको लेकर एक केस चल रहा है। अब देखते हैं आगे इसमें क्या होता है। फाइनेंशियल न्यूज़ की बात करें, बिजनेस वर्ल्ड की बात करें तो रिलायंस ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेप उठाया है। रिलायंस एक मेगा वैक्सीनेशन ड्राइव लॉन्च करने वाला है और जो भारत बायोटेक है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, वहाँ से डायरेक्टली वैक्सीन खरीदेगा रिलायंस और 1.3 मिलियन यानी कि 13 लाख लोगों को रिलायंस जो है वो वैक्सीनेट प्रोवाइड करेगा, वैक्सीनेशन प्रोवाइड करेगा। वो रिलायंस में काम करने वाले लोग हैं या फिर उनके सप्लायर्स हैं, उनके बिजनेस पार्टनर्स हैं, फिर जो काम कर रहे हैं लोग उनके फैमिली मेम्बर्स को भी वैक्सीनेट करेगा रिलायंस। इसके अलावा जो रिटायर्ड लोग हैं तो उनको भी वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जाएगा। Then we have one more news. आज के इकोनॉमिक टाइम्स के फर्स्ट पेज के ऊपर मुझे ये खबर पढ़ने को मिली और ये काफ़ी एक you know परेशानी परेशानी क्रिएट करे ऐसी एक ख़बर है कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं, जिनके पास कोई ना कोई सोर्सेस हैं लेट्स से, तो वो हमारा देश छोड़कर दूसरे देशों में सेटल हो रहे हैं। कुछ लोग न्यूजीलैंड चले गए, कुछ कनाडा, कुछ कतार, कुछ दूसरे और देश में, क्योंकि ये कोविड की जो सेकंड लहर आई और उसमें जिस प्रकार से हमारी हॉस्पिटल और ये सारी फैसिलिटीज़ बहुत सारे लोगों के लिए एक्सेसिबल नहीं थी, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए और फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए कुछ लोगों ने ये सोचा कि इट इज़ बेटर कि ऐसे देश में मूव हो जाए जहाँ पर आपको अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ मिले।
ब्लैक फंगस यानी कि म्यूकोरमाइकोसिस की बात करें तो गुजरात नंबर वन पोजीशन के ऊपर है। ये एक बहुत ही you know दुखद बात है। और अमर्त्य सेन साहब जो हैं, उनको स्पेन का एक टॉप अवार्ड दिया गया है सोशल साइंसेस में। इस अवार्ड का नाम है princess of Asturias award, right. तो ये नाम याद रखिएगा, आपको ऐसा प्रश्न इजीली पूछा जा सकता है। ओपिनियन एडिटोरियल्स की बात करें तो कल मैंने आपको एक प्रश्न पूछा था, राइट। मैंने प्रश्न ये पूछा था कि लक्षद्वीप जो हैं उनके एडमिनिस्ट्रेटर का नाम क्या है, तो उनका नाम है प्रफुल्ल के पटेल। ये गुजरात के एक बीजेपी के पॉलिटिशियन हैं, फिलहाल ये लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। एज you know कि लक्षद्वीप जो है ये एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। मैं कभी वहाँ पर गया नहीं, hopefully one day I will visit for sure. I am sure आप भी विजिट करना चाहेंगे। कितना आउटस्टैंडिंग ये व्यू है देखिए, right. It's like you know turquoise water यहाँ पर देखिए, और कितने अच्छे ये हट्स हैं यहाँ पर। ज़्यादातर ये सारी चीज़ें हम बहुत ही you know फिल्मों में देखते हैं, और जब भी इस प्रकार के लोकेशंस देखते हैं हमें लगता है कि ये तो you know कहीं बहामास या फिर वेस्ट इंडीज़ या फिर कैरेबियन आइलैंड में ये सारी चीज़ें होती होगी, भारत में ऐसी चीज़ें कहाँ हैं। तो लक्षद्वीप एक ऐसी जगह है जहाँ पर इस प्रकार की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। अब लक्षद्वीप है कहाँ पर, तो ये रहा अरेबियन सी, राइट। और यहाँ पर देख सकते हैं केरला। केरला से आप थोड़ा वेस्टर्न साइड जाएंगे तो ये वाला पोर्शन जो है, यहाँ पर छोटे छोटे आइलैंड्स जो हैं ये हैं लक्षद्वीप, राइट। ये मालदीव्स जो हैं वो थोड़ा नीचे है, साउथ में है। जब भारत यहाँ पर हियर यहाँ पर आप पाएंगे लक्षद्वीप को, और मालदीव्स के आइलैंड्स जो हैं वो लगभग यहाँ पर हैं, राइट। तो इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, इसके बीच में एक बहुत बड़ी बहुत बड़ा गैप भी है। तो ये है लक्षद्वीप। अब आपको इसके लोकेशन के बारे में पता चल गया। लगभग 36 आइलैंड्स हैं यहाँ पर और 32 स्क्वायर किलोमीटर वाला एरिया है। पॉपुलेशन जो है वो कुछ 70,000 के आसपास हैं। और प्रफुल्ल के पटेल जो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उन्होंने काफ़ी एक अथॉरिटेरियन रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पर निकाले हैं। उन्होंने एक draft Lakshadweep development authority regulation 2021 जो है वो निकाला, और इस लॉ में या फिर इस ड्राफ्ट में ये बात बताई है कि जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनके पास ये पावर्स हैं कि वो जो चाहे उस ज़मीन को ओवरटेक कर सकता है, और यानी कि सरकार जो है अगर कोई कोई आइलैंड की कोई ऐसा एरिया है, कोई ज़मीन है जो सरकार को चाहिए, तो सरकार वो ज़मीन जो है वो अपने पास ले सकती है, अपने कब्ज़े में ले सकती है।
अगर वहाँ पर कोई लोग रह रहे हैं तो उनको कहा भी जा सकता है कि आप रीलोकेट हो जाइए, और अगर आप रीलोकेट नहीं होंगे तो आपको हार्श पनिशमेंट भी दी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर जो सेल और कंजम्पशन है बीफ का, अब यहाँ की फूड हैबिट जो है लक्षद्वीप की, तो बीफ जो है it is part of their food habit. और यहाँ पर ये नया रूल निकाला है कि अगर कोई बीफ को कंज्यूम करता है, यानी कि बीफ को खाता है या फिर बीफ को बेचता है, तो उस व्यक्ति को सात साल की जेल की सज़ा हो सकती है। इसके अलावा अगर आपके दो से ज़्यादा बच्चे हैं तो आप पंचायती इलेक्शन में पार्ट नहीं ले पाएंगे। फिर एक नया लॉ निकाला है, इसको मीडिया में गुंडा एक्ट कहते हैं, इसका रियल नेम कुछ और है, इट्स अबाउट एंटी सोशल, इस प्रकार का एक लॉ है, but it's famous as goonda act. तो ये जो गुंडा एक्ट है उसमें यह है कि अगर कोई ऐसे क्रिमिनल्स हैं या फिर लोगों को सरकार जब चाहे तब सरकार आपको जेल में डाल सकती है, आपको किसी भी प्रकार के रीज़न देने के लिए सरकार रिस्पॉन्सिबल नहीं है। अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो इस प्रकार के जो ब्रिटिश राज के जो रूल्स थे उसके खिलाफ बहुत सारे हमारे देश में आंदोलन हुए हैं। तो ऐसा लॉ जो है वो आज़ाद भारत में यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर लेकर आते हैं गुंडा एक्ट में कि anyone could be anyone could be held in prison without reason up to a year, एक साल तक आपको जेल में रखा जा सकता है। और लक्षद्वीप जो है ये ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राइम्स होते हैं, यहाँ पर ना के बराबर क्राइम्स होते हैं। तो ऐसी जगह पर इतने हार्श लॉ लाने की क्या आवश्यकता है। दूसरी चीज़, जो मछुआरे हैं, फिशिंग कम्युनिटीज़ हैं, उनका मेन काम क्या है? फिशिंग करना। तो फिशिंग के लिए आप कहाँ जाएंगे? Of course you will go out in the sea. तो उनको कोस्ट लाइन में जाने की परमिशन नहीं है, कुछ जगहों पर ऐसी बात है। और उनके जो शेड्स हैं उनको डिमोलिश किया गया और ये कहा गया कि ये जो कोस्ट गार्ड एक्ट है उसके साथ ये वायोलेशन में है ये शेड्स, तो इनको गिराया गया। फिर एडमिनिस्ट्रेशन जो डेयरी फार्म्स चलाता था उनको बंद कर दिया गया। और ये जो पटेल साहब हैं ये काफ़ी you know कंट्रोवर्सीज में भी रहे हैं। मार्च की बात करें तो मार्च 2021 में मुंबई पुलिस ने एक जो दादरा और नगर हवेली, ये भी हमारी एक यूनियन टेरिटरी है, तो दादरा और नगर हवेली के एक एमपी थे मोहन देलकर, तो उनकी सुसाइड नोट में ये पटेल साहब का नाम निकला है। तो you know इस प्रकार की कंट्रोवर्सी में भी वो रहे हैं। और अब इस आर्टिकल में, ये जो हिंदू का आर्टिकल है उसमें ये बताया गया है कि इसके कुछ रीजंस हो सकते हैं, ये जो नए बदलाव किए गए हैं। एक तो है कॉमर्शियल इंटरेस्ट, हो सकता है कि सरकार जो है वो ये कुछ ऐसी ज़मीनें जो हैं वो अपने पास रखें और फिर उनको आउटसाइडर्स जो हैं, देश के दूसरे एरिया के लोग जो हैं, तो उनको ये ज़मीन बेच दें, तो ऐसा भी एक प्लान हो सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें ये बताया गया है कि सरकार को ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए कि यहाँ की डेमोग्राफी को चेंज करने की कोशिश करें। लक्षद्वीप के आइलैंड्स जो हैं, लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा आपको मुस्लिम्स यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं, राइट। तो ऐसा कहीं पर लिखा नहीं गया है या फिर किसी ने बताया नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक सजेशन है इस आर्टिकल में कि यहाँ की डेमोग्राफी को चेंज करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यानी कि अगर यहाँ पर क्रिश्चियंस, सिख, हिंदू, पारसी एक्सेट्रा को आप यहाँ पर ज़्यादा उनकी पॉपुलेशन को बढ़ाना चाहते हैं, ऐसा कोई प्लान है तो this is not feasible, this is not sustainable. उसके पीछे रीज़न यह है कि हमारे देश में यूनियन टेरिटरीज क्यों हैं। बेसिक क्वेश्चन यह है, why we have union territories. Union territories इसलिए हैं क्योंकि कुछ ऐसे एरियाज हैं हमारे देश के जिनका कल्चर और जिनकी हिस्ट्री जो है वो काफ़ी यूनिक रही है। फॉर एग्जांपल, बहुत सालों पहले की बात है जब फर्स्ट टाइम मैं एक जगह है Diu, right, Diu is a union territory, तो मैं वहाँ पर जब गया तो ऑफ कोर्स मुझे हिस्ट्री थोड़ी बहुत पता थी दीव के बारे में, बट जब मैं वहाँ पर गया तब मुझे उसके बारे में ज़्यादा पता चला कि वहाँ पर आपको पोर्तुगीज़ एक पोर्तुगीज़ टच देखने को मिलेगा, बिकॉज पोर्तुगल पोर्तुगीज़ लोगों के, पुर्तगालियों का कंट्रोल था दीव के ऊपर, दीव और फिर दमन के ऊपर, दादर नगर हवेली और इन सारी जगहों पर। तो मुझे वहाँ पर जो पोर्तुगल की जो फुटबॉल टीम है तो उनके सपोर्टर्स देखने को मिले, वहाँ पर उनके बैनर्स थे, ये सारी चीज़ें। तो एक this is just one example, एक यूनिक कल्चर है, एक यूनिक हिस्ट्री है, और ये यूनिक हिस्ट्री और ये यूनिक कल्चर जो हैं वो मेंटेन रहे, इसीलिए ही हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन में ये यूनियन टेरिटरीज़ को हमने क्रिएट किया है। अब आप वहाँ पर अगर ऐसे बदलाव करेंगे और आप बाकी के देश के साथ इसको, you know, बाकी के देश का जो फ्लेवर है, जो कलर है, वो यहाँ पर भरने की कोशिश करेंगे तो यहाँ की जो यूनिकनेस है वो चली जाएगी। Moving on to very important discussion, Times of India का ये आर्टिकल है, how US has weakened World Trade Organization. Covid nineteen और उसकी वजह से लॉकडाउन्स जो हैं उनकी इम्पैक्ट डेफिनेटली बिजनेस के ऊपर और इंटरनेशनल ट्रेड के ऊपर, ग्लोबल मर्चेंडाइज के ऊपर हमें देखने को मिली। 2020 का जो फर्स्ट हाफ है, यानी कि पहले जो छः महीने हैं 2020 के, और यहाँ पर हम भारत के फाइनेंशियल ईयर की बात नहीं कर रहे हैं, we are talking about normal calendar, first जनवरी से दिसंबर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020, This is also for 2020। तो पहले दो क्वार्टर्स यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च, और सेकंड क्वार्टर है अप्रैल, मई एंड जून। तो ये पहले जो छः महीने हैं उसकी सिचुएशन ये हुई कि फर्स्ट हाफ में जो है वो बिजनेस काफ़ी डाउन रहा और सेकंड क्वार्टर में भी जो सेकंड क्वार्टर यानी कि अप्रैल मई जून के टाइम की बात करें तो 15% जितना ग्लोबल मर्चेंडाइज में एक ड्रॉप हमें देखने को मिला। लेकिन सेकंड हाफ में बहुत सारी जगहों पर कोविड की वेव्स ख़त्म हो गई थी, तो एक बहुत अच्छी रिकवरी भी हमें देखने को मिली। According to 31st March 2021 press release by World Trade Organization, merchandise exports fell by only 5.3% over the full year. पूरे साल की बात करें तो पहले जो ये सेकंड क्वार्टर में 15% था, फिर सेकंड हाफ में यानी कि जुलाई के बाद जो है वो काफ़ी एक अच्छा पिकअप हुआ रिकवरी का, तो ओवरऑल जो ड्रॉप है वो सिर्फ माइनस फाइव पॉइंट थ्री परसेंट का रहा, which is good compare to 2009। 2009 में जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आई थी तो माइनस ट्वेल्व या फिर ट्वेल्व परसेंट जितना ड्रॉप जो है वो ग्लोबल मर्चेंडाइज में, ग्लोबल मर्चेंडाइज यानी कि गुड्स जो सामान है उसके इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हमें इतना ड्रॉप देखने को मिला था। डब्ल्यूटीओ का ये प्रेडिक्शन है कि 2021 में ग्लोबल ट्रेड जो है वो 8% जो है वो एट परसेंट से राइज होगा, eight percent which is very very good. ये हम मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स की बात कर रहे हैं, तो ये 8% से इंक्रीज़ होगा। और वैक्सीनेशन जितना ज़्यादा फैल रहा है कि जितने सारे देश जो हैं वो इसी रेस में है कि वो जल्द से जल्द अपनी पूरी पॉपुलेशन को वैक्सीनेट कर दे और पूरी दुनिया जो है वो वैक्सीनेट हो जाए। तो जितना ज़्यादा वैक्सीनेशन होगा और बहुत सारी जगहों पर इसको ज़्यादा प्रोड्यूस भी किया जा रहा है एक्सेट्रा, तो it is a very positive thing, एक पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट करेगा बिजनेस के लिए। तो हम कह सकते हैं कि 2009 के कंपैरिजन में अगर देखें तो definitely global trade, when I say global trade I am talking about merchandise exports, right, particularly हम सामान की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स जो हैं वो लगभग आप कह सकते हैं सर्वाइव कर गया कोविड नाइन्टीन के कहर को। अब ये सारी चीज़ें संभालता कौन है? World Trade Organization. Why we need World Trade Organization? क्योंकि जब आप एक टीम में होते हैं, लेट्स से आप क्रिकेट खेलते हैं, तो why we have rules in cricket कि this is no ball, this is wide, this is चार रन, दिस इज छः रन एक्सेट्रा।
अगर रूल्स नहीं होते तो क्या आप क्रिकेट खेल पाते? अगर रूल्स नहीं होते तो क्या फुटबॉल? द सेम वे अगर प्रॉपर रूल्स नहीं है तो फिर आप बिजनेस भी नहीं कर पाते। तो पूरी दुनिया जो है वो एक दूसरे के साथ अलग अलग देश इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सके तो इसके लिए we have World Trade Organization, ताकि अगर कोई भी देश जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशंस को वायोलेट करे तो हमारे पास एटलीस्ट एक जगह ऐसी हो जहां पर हम जाकर हमें इंसाफ मिले या फिर उसको सॉर्ट आउट किया जाए। लेकिन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भी बहुत सारे फिशर्स और फ्रैक्चर्स हैं, यानी कि यहाँ पर भी बहुत सारी क्रैक्स हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के पास एक डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है, डीएसबी। डीएसबी एक प्रकार के एक प्रकार की कोर्ट है। जैसे सिविल डिस्प्यूट्स होते हैं तो हम कोर्ट में जाते हैं, वैसे ही अगर दो देशों के बीच में कोई इश्यू चल रहा है, अगर किसी एक देश को ये लग रहा है कि दूसरा देश जो है वो ट्रेडिंग रूल्स एंड रेगुलेशंस को वायोलेट कर रहा है, तो वो फिर डीएसबी के पास जा सकता है। अब ये प्रोसेस पूरी कैसी है? If the initial efforts to settle the dispute through intermediate intermediation fail, DSB appoints uh, a panel to investigate and hear the case and give a ruling. अगर आपको देश ए और बी के बीच में कोई इश्यू है तो पहले वो एक इंटरमीडिएशन कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, बुला सकता है कि भाई आप आ जाइए, हमें आपको हमें आपके साथ इस पर्टिकुलर मैटर को लेकर डिस्कशन करनी है। अगर वहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो दैट्स फाइन, अगर नहीं तो फिर डीएसबी जो है वो एक पैनल को पैनल गठित करता है और ये पैनल जो है वो पूरी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करती है। उसके बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, वरना फिर ये जो डिससेटिस्फाइड पार्टी है, डिससेटिस्फाइड देश जो है, वो इस चीज़ को एपेलेट बॉडी में ले जा सकता है, जिसको कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में एबी, एपेलेट बॉडी। और एपेलेट बॉडी का जो रूलिंग, इसकी जो रूलिंग है, इसका जो डिसीजन है, ये फाइनल डिसीजन है। वो डिसीजन उस पर्टिकुलर देश को या फिर दोनों पार्टीज़ को, या फिर कई बार ऐसा भी हो सकता है कि एक जगह एक एक साइड पर एक देश है, दूसरे साइड पर पांच या फिर दो से भी ज़्यादा देश हैं, लेट्स से। तो एबी का जो फाइनल रूलिंग है वो फाइनल है, एबी ने जो कहा वो आपको मानना पड़ेगा। That's how it is. अब ये जो एपेलेट बॉडी है इसमें जजेस हैं। ये जजेस को चार सालों के लिए अपॉइंट किया जाता है। उनकी जो टेन्योर है, टर्म है, that is for four years. Renew भी हो सकती है, आप दूसरे चार साल के लिए भी आपको री अपॉइंट किया जा सकता है। और डब्ल्यूटीओ के मेंबर जो हैं वो कंसेंसस से, ध्यान रखिए, I am not talking about majority, consensus यानी कि सभी मेंबर्स को यस कहना है तो दैट इज कंसेंसस। तो कंसेंसस से मेंबर्स को, ये जो जजेस हैं उनको अपॉइंट किया जाता है और उनकी जो पोस्ट है उनको रिन्यू भी किया जा सकता है, रीअपॉइंट भी वो हो सकते हैं। At any time, AB can have up to seven members, which, uh, of which three makes the quorum for hearing a dispute.
सात जजेस होने चाहिए और किसी भी केस को सुनने के लिए, डिस्प्यूट को सुनने के लिए कोरम कितना है? थ्री। कोरम यानी कि तीन जजेस तो होने ही चाहिए। अगर तीन से कम जजेस हैं तो फिर आप डिस्प्यूट को सुन नहीं सकेंगे, आप उस पर्टिकुलर केस को आगे चला नहीं सकते। अब यूएसए एक लंबे टाइम से एबी से खुश नहीं है। कुछ यूएसए ने ऐसे किए हैं, कुछ कुछ जगहों पर यूएसए ने कुछ ऐसी चीज़ें की हैं जिसको लेकर एबी जो है वो उससे खुश नहीं है और एबी ने कई डिसीजंस जो हैं वो यूएसए के खिलाफ भी सुनाए हैं। अब इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए यूएसए ने ये किया कि यूएसए ने अपना जो वीटोइंग पावर है इसका इस्तेमाल करते हुए एबी के जजेस को ना तो री अपॉइंट होने दिया, ना तो नए जजेस को अपॉइंट होने दिया। तो इसकी इम्पैक्ट टोटल ये हुई कि धीरे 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 जजेस की टेन्योर जो है वो ख़त्म हो गई, ना तो वो रिपॉइंट री अपॉइंट हो रहे थे, ना नए जजेस अपॉइंट हो रहे थे। तो सिचुएशन ये हो गई कि 2019 की बात करें, प्रिसाइसली 11 दिसंबर 2019 की बात करें तो अब एबी में सिर्फ दो जजेस ही हैं। और जैसे मैंने आपको बताया टर्म्स एंड कंडीशन ये है कि अगर तीन जजेस नहीं है तो फिर मीन्स कोरम के लिए आपको तीन चाहिए और आपके पास सिर्फ दो जजेस। इसका मतलब ये है कि डब्ल्यूटीओ की ये पूरी प्रोसेस जो है ये प्रोसेस स्टॉप हो गई है। यूएसए और चाइना के बीच में जो ट्रेड कॉन्फ्लिक्ट है, फिर स्टील और एल्यूमिनियम के ऊपर बहुत ज़्यादा टैरिफ लगा देना, ये सारी चीज़ें यूएसए ने जो है वो साइड बाय साइड की एक तरफ डब्ल्यूटीओ को वीक बनाता गया और दूसरी तरफ अपनी मनमानी जो है वो करने लगा। और यूएसए कहता है कि डब्ल्यूटीओ में ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, लेकिन ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूनिट जजेस, तो जजेस को तो अपॉइंट होने नहीं देता है। और जब भी दूसरे रिफॉर्म्स की बात आती है तब वो पॉइंट्स सामने नहीं रखते हैं कि क्या क्या इश्यूज हैं, बस कह देते हैं कि this are the issues that we are facing and things like that. दूसरी चीज़, यूएसए को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कुछ देश जैसे कि चाइना, इंडिया और ब्राज़ील को डेवलपिंग कंट्री का स्टेटस दिया गया है। अब डेवलप्ड देश और डेवलपिंग कंट्री में रूल्स एंड रेगुलेशंस डब्ल्यूटीओ के ये हैं कि कोई रूल आपने निकाला डब्ल्यूटीओ ने तो वो रूल जो है वो डेवलप्ड देशों को सबसे पहले इंप्लीमेंट कर देना है और डेवलपिंग देशों को कुछ वक्त मिलता है। इसको कहते हैं special and differential treatment. Of course वो डेवलपिंग देश हैं, उनकी स्पीड और उनकी फैसिलिटी आपकी तरह नहीं होगी, तो उनको थोड़ा एक्स्ट्रा वक्त दिया जाएगा। तो ये चीज़ जो है ये यूएसए को पसंद नहीं है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से बेसिकली यूएसए ने ये पूरी प्रोसेस को स्टॉल कर दिया और इस स्टॉलिंग की वजह से ये डीएसबी और एबी जो हैं, पर्टिकुलरली एबी काम नहीं कर पा रही है, तो फिर डब्ल्यूटीओ काम नहीं कर पा रहा है, तो कोई रूल्स एंड इट्स लाइक कोई अंपायर ही नहीं है।
राइट। अलग अलग प्लेयर्स कहते हैं कि ऐसे अगर बॉलिंग करेंगे तो दैट इज़ नो बॉल, कोई कहता है कि ऐसे नो बॉल नहीं है, और जैसा चल रहा है वैसे चलना है, ना तो थर्ड अंपायर है ना तो कोई अंपायर है। तो कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, लेकिन अगर वो इम्प्लीमेंट नहीं होंगे तो फिर वो रूल्स एंड रेगुलेशंस किस काम के। तो भारत जैसा देश जो गुड्स के एक्सपोर्ट्स की बात करें तो 18 से 19 ट्रिलियन के हमने एक्सपोर्ट्स किए, सर्विसेज की बात करें तो 6 से 7 ट्रिलियन का हम इसका सर्विसेज का एक्सपोर्ट करते हैं। और ये कोविड के बाहर निकलने के लिए, कोविड जब ख़त्म होगा और उसके बाद जो इकोनॉमिक ग्रोथ हमें करना है तो we need seven to eight percent का ग्रोथ। तो इसके लिए इम्पोर्टेंट है कि भारत जैसे देश और दूसरे देश जो हैं वो मिलकर डब्ल्यूटीओ को स्ट्रॉन्ग बनाएं, राइट। तो आई होप अब ये पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा कि कैसे यूएसए ने डब्ल्यूटीओ को वीक कर दिया है। Tackling rural economic distress, the Hindu का ये आर्टिकल है। ये लिखा है मिस्टर नंदी, मिस्टर नंदी दे, देवमाल्या नंदी उनका नाम है, और नरेगा संघर्ष मोर्चा के वो मेंबर हैं। तो यहाँ पर ऑफकोर्स उन्होंने जो खामियां हैं वो हमारे सामने रखी हैं, और इट इज़ इम्पोर्टेंट कि खामियां के खामियों के बारे में हमें पता चले। तो बहुत सारे राज्य जो हैं वो फिर से लॉकडाउन की सिचुएशन में हैं, और इनफॉर्मल सेक्टर में काम करने वाले लोग जो हैं, मजदूर हैं, तो इस प्रकार के लोग काफ़ी प्रभावित हुए हैं इससे, राइट, नेगेटिव इम्पैक्ट हुई है। लगभग एक साल से जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाला गरीब व्यक्ति है, जो माइग्रेंट वर्कर हैं, उनकी सिचुएशन काफ़ी ख़राब है। हंगर वॉच रिपोर्ट का कहना यह है कि उन्होंने एक सर्वे कंडक्ट किया, चार हज़ार लोगों को पूछा गया अलग अलग ग्यारह अलग अलग राज्यों में, और पता चला कि अक्टूबर 2020 में twenty seven twenty percent twenty seven percent respondent ने यह कहा कि उनकी कोई इनकम ही नहीं है। फोर्टी परसेंट ने यह कहा कि उनकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी जो है फूड की वो काफ़ी ख़राब हो गई है और मीन्स वो अच्छा फूड इनटेक नहीं कर पा रहे। और फोर्टी सिक्स परसेंट ने यह कहा कि उनको एक वक्त का खाना जो है वो स्किप करना पड़ रहा है। इतनी गरीबी जो है वो कोविड नाइन्टीन और ये लॉकडाउन की वजह से हुई है। अब बहुत सारी जगहों पर सेकंड वेव की, मीन्स हमारे देश में सेकंड वेव की तो you know second wave चल ही रही है फ़िलहाल, और बहुत सारे लोग जो हैं वो या तो अपने गांव वापस चले गए हैं या तो फिर सिटी एरिया में रहते हैं तो वहाँ पर वो फंस चुके हैं, ना वो रेंट पे कर पा रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन। और स्ट्रैंडेड वर्कर्स एक्शन नेटवर्क जो हैं तो इन्होंने लोगों की मदद की, एक प्रकार का एनजीओ है, तो इनका कहना यह है कि इक्यावन परसेंट जितने लोगों को जिनकी मदद की तो उन्होंने कहा कि you know उनका काम जो है वो लगभग बंद हो चुका है। सेवेंटी सिक्स परसेंट ने यह कहा कि फूड और कैश जो है वो उनकी एक इमीडिएट रिक्वायरमेंट है। तो इट इज़ इम्पोर्टेंट कि फूड की बात करें तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और काम की बात करें तो एमजी नरेगा।
ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो सरकार इसको अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट करे तो हम ऐसे लोगों की मदद कर सकते हैं। हाल ही में सरकार ने मई और जून महीने के लिए हर एक व्यक्ति के लिए पाँच किलो फूड ग्रेन ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत ये अनाउंसमेंट किया है। Now the problem is कि इसमें बहुत सारे लोग जो हैं, आज भी बहुत सारे लगभग 100 मिलियन जितने लोग ऐसे हैं जो 2011 के सेंसस से की वजह से ये डेटा जो है वो पुराना है, तो इसकी वजह से बहुत सारे लोग इस पीडीएस सिस्टम के बाहर हैं। तो सरकार को ये सभी के लिए एक्सटेंड कर देना चाहिए और दो महीने के लिए नहीं, लगभग एक साल के लिए इसको एक्सटेंड करना चाहिए, क्योंकि इसकी इम्पैक्ट एक दो महीने में ख़त्म नहीं होगी। It is going to continue for a bit of long time. इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी ऐड की जा सकती है, सिर्फ दाल चावल नहीं या फिर गेहूं दाल चावल नहीं, इसके अलावा ऑयल और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी सरकार को यहाँ पर प्रोवाइड करना चाहिए। एमजी नरेगा की बात करें तो सरकार ने 73,000 करोड़ रुपीस इसके लिए एलोकेट किए हैं, 4% वेज में भी, सैलरी में भी इंक्रीज़ किया है। नाउ द थिंग इज़, अगर आप कैलकुलेट करें तो अगर हमारे देश में 7.56 करोड़ ऐसे हाउस होल्ड हैं जो एमजी नरेगा के ऊपर डिपेंडेंट हैं, तो इतने लोगों को काम देने के लिए we need some 1.3 lakh crore rupees, और यहाँ पर कितने हैं 73,000, तो एलोकेशन कम है। और 4% जो सैलरी इंक्रीज़ की है it should be at least 10%, क्योंकि हमने देखा कि कैसी बहुत सारी चीज़ों में मस्टर्ड ऑयल की बात कर रहे थे हम, we were talking about other items के, उसमें भी you know एक इंक्रीज दाल में, अरहर दाल की बात कर रहे थे तो उसमें भी एक बहुत प्राइस राइज हुआ है। तो इन्फ्लेशन को ध्यान में रखते हुए, महंगाई को ध्यान में रखते हुए सरकार को 4% नहीं 10% इंक्रीज़ करना चाहिए वेजेस में, और इसके लिए आपको चाहिए अनदर 10,000 करोड़, तो लगभग 1.4 लाख करोड़ जो है वो एमजी नरेगा के लिए होने चाहिए, तब जाकर हम ऐसे लोगों की मदद कर पाएंगे। And that's everything in today's discussion. कल जो मैंने प्रश्न पूछा था उसका आंसर तो मैंने आज पहले ही आपको दे दिया। एक और प्रश्न है, 2019 में ओडिशा को एक एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन का सामना करना पड़ रहा था, तो ये साइक्लोन जो है इसका नाम क्या है बताइए। And that's everything from my side. Thank you very much for watching this video. I'll see you tomorrow. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.